द्याये नित्यम महेसं रचतिगिर्ण भंचारु चंद्रावतंसं रतनाकल पोजलांगं परसुमर्गवराभेति हस्तं प्रसन्नं पदमाशीनं समंतास्तुतिममर गडेर व्याग्रकृतिम वशानं विश्वाध्यं विश्ववंध्यं निखिलभयाहरं पंचवक्त्रं त्रन प्रवेत्रम नमः पारवती पताये हरहरहर महादेव भगवान महामृत्युञेव देवाधिदेव महादेव की विशेश क्रपा और विशेश प्रसन्नता है तू आप सबको पता है जगत में विख्यात है कि प्रदोश त्रियोदसी चाहें वो कृष्ण पक्षकी हो उस प्रदोश के विरत का माहात में जो है वो बहुत ही अतुलनीय है और बहुत ही शुबकरत है साथ साथ में करता कौन कौन है किसे किसे क्या क्या फल प्राप्त हुआ है और क्या फल प्राप्त होते हैं ये महत्तोपूर्ण है संपूर्ण जानकारी शंपूर्ण विधी और और विधान के द्वारा किया गया रुद्रा विशेग प्रदोश के दिन कितने प्रकार के फल हमें प्रदान कर सकता है यहां जानकारी का विशय है इस विशे के लिए मैं आपको सदा सरवदा के लिए देवाधिदेव, महादेव, भगवान सिवकी, अत्यंत और विशेश कृपा की जो पूझी है उसके बारे में बतलाना चाहता हूँ साथ साथ में मैं यह बताना चाहता हूँ आपको कि प्रदोश में किया गया व्रत शभी दोसों से दूर करता है वो दोस कौन कौन से हैं हम जाने में अन जाने में ग्यात अग्यात अनाधिकार अधिकार के द्वारा जो भी हमारे द्वारा कोई भी करत पाप होते हैं शरीर के द्वारा मन के द्वारा वचन के द्वारा वानी के द्वारा एवं भावनाओं के द्वारा या किसी के जाने अन जाने में विवेक के द्वारा वुद्धी के द्वारा समरपन के द्वारा या किसी भी प्रकार से तो उन दोसों की निवर्ती के लिए उन दोसों से मु वाह में रुकावटे होती हैं उनको एक वर्स प्रदोस वरत करने पर लेकिन विधी विधान से नियम और संयम के साथ में ऐसा भी नहीं है कि पूरे दिन आपको बहुत ज़्यादा भूका रहना पड़ेगा बहुत कष्ट होगा कुछ भी नहीं होने वाला है आपको एक टाइ करते हैं रात्री कालीन वेला में जैसे कि सिवतांडव के इसलोप में बताया गया है कि उसमें तुरंग युक्ताम लक्षमीम सड़ईव समुखीम प्रददात इसंभू प्रदोसे प्रदोस का मतलब होता है सायन कालीन वेला में जब सूर्य बिलकुल ऐसे हो जब लालिमा ौनकी वर्ती है सुर्यास्त का समय होता है वह गोधूली बेला होती है उस समय भगवान सिव और मापारवती इस प्रthankवी पर विचरन करते हैं और अपने भक्तों को देखते हैं जोूंके शुभासित भक्त होते हैं जो उनके सायुजित सामीप्य भक्त होते हैं उन पर उनकी दृष्टी पड़ती है और देवा दिदेव मा पार्वती भगवान सिव उन पर दृष्टी डाल करके उन्हें सर्व यतोचित करपा करते हैं उनकी भावना उनकी स्रधा के अनुसार सभी भक्तों पर निरंतर करपा करते हैं प्रदोस में किया गया चोटा सा विधान भी सफिंधन अभिषेक होता है अथ्वा में watch winter. Прです तो जो नमख किया जाता है विध्षी और विद्धchas के साथ में उस उसकी जो लगभग समय सारणी होती है वह साड़े-6 गंते कि होती है सड़ंग विशेक से भगवान सदासिव भगवान देवादी देव महादेव महामर्तिंजे इतना प्रसंद हो जाते हैं कि जिन कन्याओं की जिन लड़की और लड़कियों की साधी में बिवधान आते हैं रुकावटे आती हैं वो भी दूर हो जाते हैं और साथ साथ में हमारे कुल दे पुर्जा होती है घरों में जो कहते हैं कि नेगेटिविटी जो हमारे अंदर से सब के अंदर होती है एक अपड़ों में जिस प्रकार से गंदगी होती है एक दिन धुले हुए वस्तर आप पहनेंगे और धुले हुए वस्तर पहन करके निकलेंगे निश्चित रूप से साम तक गंदे होते इसी तरीके से जब इस संसार में क्योंकि संसार बहुत बढ़ा है और संसार में हर वस्तू है हर चीज कोई ऐसी वस्तू कोई ऐसी विधी नहीं है जो संसार में ना हो तो हमारे अंदर भी नेगेटिविटी भरती है उसी प्रकार से वस्त्र को धुल करके साथ किया जाता है और इसी प्रकार से हमें राम नाम के शिव नाम के शावुन से उस गंदिगी को दूर करना पड़ता है तो पंदरे दिन में अगर जो आप एक बार भी आप प्रदोस वरत करते हैं प्रदोस वरत के द्वारा भगवान, सिवका, अर्चन, वंदन, समर्चन करते हैं तो निश्चित रूप से आप उन बहुत सारी नेगेटिविटी से दूर रहेंगे और ऐसा भी नहीं है कि आपका बहुत धेर सारा खर्चा होने वाला है बहुत सरल, बहुत सैध्यानतिक, बहुत नियम और सैयम के द्वारा किया जाने वाला यह रुद्राविशेख सायम कालीन वेला में आप भगवान के लिए दिव भोजन तयार करें उनको भोग लगाएं भोग लगा करके स्वयम पाएं केवल और केवल प्राता कालीन वेला से लगा करके शायंकालीन वेला तक आपको व्रत रहना है उसमें जितना जब हो सके नमस्षिवाय का जब करना है और मैं आपको बताता रहूँगा बतलाता रहूँगा और मेरी इच्छा है भगवान सिव का और गुरु महराज का ऐसा आदेश है कि मैं संसार में प्रदोश व्रत तो सभी क जाता है गुरु महराज भगवान सिव की ऐसी विशेश अनकमपा और करपा से आदेश हुआ है कि मैं संपूरण संसार में जाजा करके जहां भी जिले में ब्लॉग में सहर में प्रदेश में देश में अन्य कहीं भी जाजा करके कराते तो हम हैं लेकिन ये विशेश पराप्त हो ऐसी भगवान सिव के चरणों में मैं निवेधन करता हूं कि आप सभी लोग उस ब्रत के लिए उतरें और इस प्रदोस के ब्रत को जाने और मेरे साथ में या मेरे मुझसे पूछ करके या मैं बताऊं आपको किस-किस विधान से किस-किस प्रकार से आपको यह आप ब्रत करें, पूजन करें, समर्चन करें, अर्चन करें, वंदन करें भगवान सिव का भजण करें और साथ-साथ में यह रुद्रा विशेख की जो परंपरा है इसको विस्त्रत रूप से बढ़ाने का कारिकरें मैं करता रहूंगा और आपको प्रदोस-प्रदोस मैं को बताता रहूंगा दिखाता रहूंगा कि किन किन और कहां कहां पर अविशेख हो रहा है अब सभी लोग प्राणियों में सदभाव ना हो कि इस परंपरा में मेरे साथ में भगवान से उके शमर्चन और अविशेख के लिए धन्यवाद जैसे